अखीरी में से तुम।
हेलो नमस्कार सभी साथियों, आप सभी का स्टार परिवार में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आओ करें और सीखें गतिविधि उन्नीस को हल करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, गतिविधि का नाम क्या दिया है, दिन महीने साल आगे बढ़ते जाते हैं। उप अवधारणा क्या है, समय, यानी हमें इसमें क्या करना है, जो नीचे प्रश्न लिखे गए हैं उनको हमें समय बताना है। जैसे पहला प्रश्न क्या है, सुबह सोकर उठने का समय। आप सभी लोग अपने अपने समय लिखेंगे कि आप सभी लोग कितने बजे कितने समय पर सोकर उठती हैं। जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया छः बजे, तो आप अपना समय लिखेंगे कि आप कितने समय पर उठती हैं। दूसरे प्रश्न में क्या लिखा है, नहाने का समय, तो यहाँ पर आप सभी लोग नहाने का समय लिखेंगे। फिर लिखा स्कूल में प्रार्थना सभा, तो आप सभी लोग बताएँगे कि स्कूल में अपनी प्रार्थना सभा किस समय पर होती है, तो यहाँ पर आपको प्रार्थना का समय लिखना है। आगे देखिए, इसमें पूछा गया कि बजे से गणित का पीरियड, तो बताइए आपका गणित का पीरियड है जो कितने समय पर लगता है। जैसे हमने हमारा पीरियड है जो ग्यारह बजे से लगता है, तो यहाँ पर आपका यदि ग्यारह से लगता है तो ग्यारह लिखेंगे, दस से लगता है दस से लिखेंगे, तो यहाँ पर आपको भरना है। फिर आगे लिखा मध्याह्न भोजन, तो मध्याह्न भोजन कितने बजे होता है, लगभग यह सभी का डेढ़ बजे ही होता है, तो यहाँ पर आप सभी लोग अपना अपना मध्याह्न भोजन लिख देंगे। फिर आगे लिखा है रात में कितने बजे सो जाते हैं, तो बताइए आप सभी लोग रात में कितने समय पर सोती हैं। जैसे यहाँ पर लिख दिया हमने दस बजे, लगभग सभी लोग दस बजे ही सोती हैं। आगे देखिए, किसी काम में लगने वाले समय के अनुसार क्रम में जमाइए। अब क्या करना है, किसी काम में लगने वाले समय के अनुसार इनको जमाना है। सबसे पहले लिखा है ब्रश करना, ब्रश करना, नहाना, भोजन करना, गणित का पीरियड, स्कूल में रहना, घर में पढ़ाई करना, सोना और खेलना। तो ऐसा आपको क्या करना है, लगने वाले समय को अनुसार क्रम में जमाना है। जैसे सबसे पहले हम क्या करते हैं, सोना, सबसे पहले सोना, फिर घर में पढ़ाई करना, फिर क्या करना, स्कूल में रहना, फिर गणित का पीरियड, फिर यहाँ पर लिखेंगे खेलना, भोजन करना, नहाना, ब्रश करना। तो इस तरह से आपको यहाँ पर आपको लिख देना है। इस तरह से हमने इसको हल करेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे तो देखिए अगली गतिविधि बीस आ गई। गतिविधि बीस को हम हल करेंगे। देखिए गतिविधि बीस में क्या लिखा है, गतिविधि का नाम है दिन महीने साल आगे बढ़ते जाते हैं। इसमें भी हमें क्या करना है, समय को बताना है। जैसे लिखा है सितंबर माह में कितने सप्ताह होती हैं, सितंबर माह में कितने सप्ताह होते हैं, चार। लगभग है जो महीना होती है सितंबर में, देखो सितंबर में कितने दिन होती हैं, तो सितंबर में तीस दिन होती हैं, तीस दिन होती हैं। और सप्ताह, एक सप्ताह में कितने दिन होती हैं, एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, एक सप्ताह में। तो सात सात गिनेंगे, एक दो तीन चार, कितने सप्ताह हुए? चार सप्ताह हुए। तो यहाँ पर आप सभी लोग कितने भर देंगे? चार। फिर आगे क्या लगा? सप्ताह में दिनों के नाम। क्या करना है इसमें बताना है सप्ताह में दिनों के नाम। सप्ताह में कितने दिन होती हैं? सात होती हैं। सात कौन कौन से दिन होते हैं? सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार और रविवार। यह सात दिन होते हैं। यदि आपको नहीं पता है तो इनको याद कर लीजिए। अगला प्रश्न क्या लगा? रविवार के बाद खालिस्तान कौन सा दिन आता है? सही जानते हैं रविवार के बाद क्या आता है? सोमवार। रविवार के बाद क्या आता है? सोमवार। तो यहाँ पर लिखेंगे सोमवार। फिर अगला प्रश्न क्या है? बुधवार के बाद खालिस्तान आता है। बुधवार के बाद कौन सा दिन आता है? गुरुवार। रविवार के बाद सोमवार, बुधवार के बाद गुरुवार। मंगलवार के पहले, देखो प्रश्न में क्या पूछा गया? पहले। अभी बात की पूछ रहे थे। मंगलवार के पहले कौन सा आएगा? सोमवार। रविवार के पहले कौन सा आएगा? शनिवार। आज कौन सा दिन है? तो आप सभी लोग अपना आज का दिन लिखेंगे। जैसे आज शनिवार है तो यहाँ पर हमने लिख दिया शनिवार। फिर देखिए तुम्हारा जन्मदिन किस दिन आएगा? आप बताइए आपका जन्मदिन है जो किस दिन आता है, यहाँ पर आपको लिखना है। लिखिए सोमवार से सात दिन बाद कौन सा दिन आता है? सोमवार से सात दिन बाद, तो सात दिन बाद करेंगे तो यह वही दिन आएगा, क्योंकि यह जो दिन है जो सात दिन के बाद फिर से शुरू होने लगती हैं। तो सात दिन बाद कौन सा आएगा? सोमवार। पाँच सितंबर किस दिन, किस दिन था? पाँच सितंबर को किस दिन था? तो आप सभी लोग देखेंगे पाँच सितंबर। पाँच सितंबर कहाँ पर है? यहाँ पर देखिए पाँच सितंबर। पाँच सितंबर कौन सा दिन है? गुरुवार। तो यहाँ पर अभी आपको बताना है कि पाँच सितंबर को कौन सा दिन था, तो यहाँ पर लिखेंगे गुरुवार था। फिर लिखिए तुम्हें कौन सा दिन सबसे ज़्यादा पसंद है? बताइए आपको कौन सा दिन है जो सबसे ज़्यादा पसंद है, तो आपका फेवरेट दिन यहाँ पर लिखना है। अगला आगे क्या लिखा है? वर्ष का पहला माह। वर्ष का पहला माह कौन सा होता है? जो वर्ष यानी साल का पहला महीना कौन सा होता है? जनवरी होती है। अगला प्रश्न, वर्ष में कितने माह होती हैं? आप सभी लोग बताएंगे कि एक वर्ष में कितने माह होती हैं। तो सभी लोग जानते हैं एक वर्ष में कितने माह होती हैं? बारह माह होती हैं। फिर लिखा है गर्मियों का अवकाश खालिस्तान माह में मिलता है। बताइए कि गर्मियों का अवकाश किस महीने में मिलता है? आप सभी को ये अवकाश है जो बहुत पसंद है, तो बताइए कौन कौन से महीनों में मिलता है? फरवरी और मार्च में मिलता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए गणित का दिवस, गणित का दिवस खालिस्तान माह में आता है। गणित दिवस, गणित दिवस है जो यह दिसंबर माह में आता है। अगला माह कौन सा है? दिसंबर अगला माह कौन सा है? अक्टूबर है।
इकतीस दिन वाले महीनों के नाम लिखना है। आपको यहाँ पर कौन कौन से महीने लिखने हैं? जिन महीनों में दिन की संख्या कितनी होती है? इकतीस, उनको यहाँ पर लिखना है। तो कौन कौन से ऐसे महीने हैं जिनमें दिनों की संख्या इकतीस होती है? जैसे जनवरी हो गई, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर। ये महीने हैं जो इनमें इकतीस दिन होते हैं। तो इनको आप यहाँ पर लिखेंगे और इनको याद भी करेंगे। इस तरह से आपको गतिविधि उन्नीस और बीस को हल करना है। अगली गतिविधि को हम अगली वीडियो में हल करेंगे। यदि आपको यह गतिविधि अच्छी लगी हो और समझ में आया हो तो चैनल को लाइक कर दें और शेयर भी करें ताकि आपके जो अन्य सहपाठी बच्चे हैं वे भी स्टार परिवार से जुड़ सकें।